हलो फ्रेंट्स वल्कम तो माई चैनल जीवो जीवन आप सभी का मेरे चैनल जीवो जीवन पर हार दिक स्वागत है पुर्शो की जांग पर ठिप किली के गिरने का क्या मतलब होता है और यदि गलती से गिर भी जाए तो इसके अशुप प्रहों से बचने के लिए आप किन वीडियो बहुत ही खास है अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब न किया हो तो इसे अभी सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें दोस्तों पौराडिक शास्त्रों एवं धार्मिक ग्रंथों में कई ऐसे संकेतों के बारे में बताया गया है जिसके द्वारा हम अपने भविश्य में होने वाली शुब और अशुब घटनाओं के बारे में पहले से ही जान सकते हैं परशुपक्षी और कई जीवजन्त अपने कुछ क्रिया का लापों द्वारा भविश्य में होने वाली शुब और अशुब घटनाओं से हमें अवगत कराते रहते हैं इनी जीवजन्तियों में एक है छिपकली जी हां सबी घरों में समान रुप से पाई जाने वाले छिप चिपकली करने का अलग अलग मतलब बतलाया गया है जैसा कि पुर्शो के शरीड के दाएं भाग और पर चिपकली का लिएन भाग पर चिपकली की बाएं भाग बताऊंगी तो आये जानते हैं कि यदि किसी पुरुष की जांग पर छिपकली गिरती है तो इसका क्या मतलब होता है दोस्तों शकुन सास्त्र के नुसार यदि किसी पुरुष की दाहिनी जांग पर छिपकली गिरती है तो यह अत्यांत शुब माना जाता है ऐसा माना जाता है कि ऐसे पुरुष को निकट भविश्य में कहीं न कहीं से सुब समचार की प्राप्ती हो सकती है इसके अलावा कहीं न कहीं से आपको धन प्राप्ती भी होने वाली है साथ ही साथ दाहनी जांक पर चिपकली का गिरना निकट भवश में सफलता प्राप्थि का सूचक माना जाता है दोस्तों शकुन सास्तर के नुसार यदि किसी पूरुष की बाई जांक पर चिपकली गिरती है तो यह शुब नहीं माना जाता ऐसा माना जाता है कि दिकट भविश में आपको किसी ने किसी प्रकार की मानसिक अथ्वा शारिक परशानी मिल सकती है इसके अत्रिक्त आपको आने वाले समय में किसी ने किसी प्रकार के घाटे का सामना करना पड़ सकता है पुर्षों की बाई जांक पर छिपकली का गिरना शुब नहीं माना जाता है पुर्षा मंतरों का जाब भी कर सकते हैं इसके अत्रिक्त आप नमक से खुद को पांच साथ या ग्यारा बार वार करके नमक को बाहर फेक सकते हैं दोस्तों आई जानते हैं विज्ञान के अनुसार मनुष्य के अंगों पर छिपकली के गिरने का क्या मतलब होता है विज्ञान के अनुसार मनुष्य के अंगों पर छिपकली का गिरना एक काम परक्रिया के अंतरगत माना गिया है परंतियोदी वयग्यानत दिष्टकून की बात करें तो छिपकली एक जहरीला जीव माना गिया है और यह जब किसी के शर Customer पर गिरती है तो अपने शर्यर से अलग-अलग मानेताय मानी गई हैं विज्यान की माने तो मनशक के अंगों पर चिपकली का गिरना एक काम पर क्रिया के अंतरगत माना गया है परन्तिधिशास्त्रों की माने तो चिपकली के क्रिया कलाप कई реб चिपाई हुएं जो मनशको भविश में होने वाली शुब और शेर करना ना भूले धन्यवाद